हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में भारत की प्रमुख नदियों के किनारे बसे शहर से टॉप 25 क्वेश्चन लिए हैं, जो हर प्रतियोगी परीक्षा में एक ना एक क्वेश्चन इस वीडियो से ज़रूर पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है? अहमदाबाद शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? चंबल नदी, साबरमती नदी, मूसी नदी या स्वर्ण रेखा नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा। जो अहमदाबाद शहर है वो साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना। सेकंड क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, जमशेदपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? मूसी नदी, स्वर्ण रेखा नदी, कावेरी नदी या गोदावरी नदी? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। स्वर्ण रेखा नदी जो है जमशेदपुर शहर जो है स्वर्ण रेखा नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, हैदराबाद शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? गोदावरी, कावेरी, मूसी या स्वर्ण रेखा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। जो हैदराबाद शहर है वो मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौथा क्वेश्चन है, श्रीरंगपट्टम शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कावेरी नदी, मूसी नदी, स्वर्ण रेखा या साबरमती? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए राइट होगा। श्रीरंगपट्टम शहर जो है कावेरी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पांचवा क्वेश्चन है, नासिक शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? गोमती नदी, नर्मदा नदी, चंबल नदी या गोदावरी नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? नासिक शहर है जो गोदावरी नदी के किनारे स्थित है, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। नासिक शहर गोदावरी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कोटा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? नर्मदा नदी, चंबल नदी, गोदावरी नदी या कावेरी नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जो कोटा शहर है वो कोटा शहर चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी बी ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सातवां क्वेश्चन है, जबलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो गोदावरी नदी, नर्मदा नदी, चंबल नदी या मूसी नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? नर्मदा नदी के किनारे जो है जबलपुर शहर बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है, लखनऊ शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो लखनऊ शहर जो है ऑप्शन ए है गोमती नदी, ऑप्शन बी है नर्मदा नदी, ऑप्शन सी है चंबल नदी, ऑप्शन डी है गोदावरी। तो इस क्वेश्चन का right answer option A right होगा। लखनऊ शहर जो है गोमती नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
नौवां क्वेश्चन है, कोलकाता शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सरयू नदी, बेतवा नदी, हुगली नदी या गोमती नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा। कोलकाता शहर जो है हुगली नदी के किनारे स्थित है, बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन है, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? बेतवा नदी, सरयू नदी, रामगंगा या भीमा नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा। अयोध्या शहर जो है सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। कौन सी नदी? सरयू नदी के किनारे अयोध्या शहर बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, उज्जैन शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सरयू, बेतवा, क्षिप्रा या चंबल? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा। शिप्रा या क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन शहर जो है बसा हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बारहवां क्वेश्चन है, ओरछा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? भीमा नदी, रामगंगा, बेतवा या कृष्णा? तो ओरछा शहर जो है, तो ओरछा शहर बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। ओरछा शहर बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेरहवां क्वेश्चन है, बरेली शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कृष्णा नदी, भीमा नदी, रामगंगा या ताप्ती? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बरेली शहर जो है वो रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। बरेली शहर रामगंगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौदहवां क्वेश्चन है, पंढरपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो पंढरपुर शहर है भीमा नदी, ताप्ती नदी, झेलम या तुंगभद्रा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? भीमा नदी के किनारे स्थित है पंढरपुर शहर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवां क्वेश्चन है, विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? ताप्ती नदी, कृष्णा नदी, झेलम नदी या अलकनंदा नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? विजयवाड़ा जो शहर है, विजयवाड़ा शहर कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सोलहवां क्वेश्चन है, सूरत शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? महानदी, ताप्ती नदी, अलकनंदा या तुंगभद्रा? तो सूरत शहर जो है, ठीक है ना, सूरत शहर जो है ताप्ती नदी के किनारे स्थित है, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। सूरत शहर ताप्ती नदी के किनारे स्थित है, बसा हुआ, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सत्रहवां क्वेश्चन है, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? महानदी, अलकनंदा, तुंगभद्रा या झेलम नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा झेलम नदी के किनारे स्थित है श्रीनगर शहर, यानी डी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अठारहवां क्वेश्चन है, कुरनूल शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? महानदी, अलकनंदा, तुंगभद्रा या सतलुज नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? कुरनूल शहर जो है तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। कुरनूल शहर तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उन्नीसवां क्वेश्चन है, बद्रीनाथ शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? अलकनंदा, तुंगभद्रा, झेलम या ताप्ती? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बद्रीनाथ शहर जो है वह कहाँ बसा हुआ है? अलकनंदा, यानी ए ऑप्शन राइट होगा, अलकनंदा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बीसवां, कटक संबलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ब्रह्मपुत्र, सतलुज, महानदी या अलकनंदा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? महानदी के किनारे जो है कटक संबलपुर शहर जो है महानदी के किनारे बसा हुआ है, यानी इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवा इक्कीसवां क्वेश्चन है, फिरोजपुर लुधियाना शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सतलुज, महानदी, अलकनंदा या तुंगभद्रा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर सतलुज नदी होगा, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। जो फिरोजपुर है, लुधियाना शहर है, वह किस नदी के किनारे स्थित है? तो सतलुज नदी के किनारे, सतलुज, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बाईसवां क्वेश्चन है, सुकोवा घाट डिब्रूगढ़ गुवाहाटी शहर किसके किनारे बसा हुआ है? यमुना, गंगा, सतलुज या ब्रह्मपुत्र? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे जो है, यानी डी ऑप्शन राइट होगा। ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे सुकोवा घाट डिब्रूगढ़ डिब्रूगढ़ गुवाहाटी शहर ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसे हुए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेईसवां क्वेश्चन है, इलाहाबाद, हरिद्वार, कानपुर, पटना, वाराणसी यानी बनारस शहर किस नदी के किनारे स्थित है? यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र या सतलुज नदी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। जो इलाहाबाद है, ठीक है ना, हरिद्वार है, कानपुर है, पटना है और वाराणसी जिसे बनारस भी कहते हैं, ये जब शहर है ये गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं, ठीक है ना। तो चौबीसवां क्वेश्चन क्या है? मथुरा, आगरा, दिल्ली, इलाहाबाद शहर किस नदी के किनारे स्थित है? यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र या सतलुज? तो इस क्वेश्चन का right answer option A right होगा। यमुना नदी के मथुरा, आगरा, दिल्ली और इलाहाबाद जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप इस वीडियो की Pdf चाहते हैं तो हमारे Telegram group critical study से इस Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कॉम्पिटिस-, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।